नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मैं बता दूं कि अभी जेपीएससी का जो एग्ज़ाम हो रहा है उसमें क्या कुछ खास अपडेट है, क्या हाईकोर्ट ने याचिका को किया खारिज, इसके बारे में भी हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेने पर आगे जितने भी सारे आने वाले सरकारी परीक्षाएं होंगी उसकी जानकारी आपको मिल सकेगी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए एक एक करके जानते हैं कि क्या है कुछ इसमें खास latest update, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं रांची का ये अपडेट है, लिखा हुआ है सातवीं जेपीएससी मुख्य परीक्षा से जुड़ी हस्तक्षेप याचिका पर मंगलवार को झारखंड हाईकोर्ट ने सुनवाई की है, ठीक है। जस्टिस राजेश रंजन की कोर्ट में इस मामले पर सुनवाई हुई। इस दौरान हाईकोर्ट ने मुख्य परीक्षा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है, ठीक है। तो अब मुख्य परीक्षा पर किसी प्रकार का रुकावट नहीं होने वाला है, मुख्य परीक्षा होना ही है। जेपीएससी की ओर से जारी मॉडल आंसर में गलत जवाब होने का दावा करने वाली याचिका पर सुनवाई के दौरान हाईकोर्ट ने परीक्षा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। यानी बहुत सारे ऐसे छात्रों का कहना था कि मॉडल आंसर की जो जारी किया गया जेपीएससी की ओर से, उसमें बहुत सारे प्रश्न का जवाब गलत था, तो उन्होंने मुख्य परीक्षा को रोकने के लिए याचिका दर्ज की थी। लेकिन हाईकोर्ट ने सुनवाई करते हुए कहा कि मेंस का जो एग्ज़ाम होगा यानी जेपीएससी मुख्य परीक्षा जो होगा वो रुकने वाला नहीं है। आगे देखिए यहाँ क्या कहा जा रहा है, बता दें कि इसे लेकर प्रार्थी शेखर सुमन ने हस्तक्षेप याचिका दायर की थी। तो किसने किया था हस्तक्षेप याचिका दायर? तो शेखर सुमन ने हस्तक्षेप याचिका दायर की थी। आगे क्या लिखा हुआ है, हाईकोर्ट ने याचिका को किया खारिज। कोर्ट ने इस हस्तक्षेप याचिका को खारिज कर दिया है। याचिका में कहा गया था कि जेपीएससी ने गलत मॉडल आंसर की के आधार पर प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट घोषित किया है। इससे पूर्व सभी अभ्यर्थियों से इसे लेकर जेपीएससी ने आपत्ति मांगी थी। अभ्यर्थियों ने प्रश्नों का उत्तर गलत होने का दावा किया था। अभ्यर्थियों ने संबंधित दस्तावेजों को जेपीएससी को भेज दिया था। आरोप है कि जेपीएससी ने गलत आंसर के आधार पर ही परिणाम जारी कर दिया था, ये कहना था छात्रों का। इस कारण मुख्य परीक्षा पर रोक लगा देनी चाहिए, ये छात्रों का कहना था, ठीक है।
आगे देखिए यहाँ क्या कहा जा रहा है, पेपर वन के मतलब जीएस पेपर वन के छः और पेपर टू के दो मॉडल आंसर गलत हैं, ये कहना है, ठीक है। प्रार्थी की ओर से कहा गया कि पेपर वन के छः और पेपर टू के दो मॉडल आंसर गलत बताते हुए संबंधित दस्तावेज जेपीएससी सौंपा गया था, लेकिन जेपीएससी की ओर से संशोधित परिणाम में उक्त आंसर को सुधार सुधारा नहीं गया, इसलिए परिणाम को निरस्त कर मुख्य परीक्षा पर रोक लगानी चाहिए, ये कहना था, ठीक है। तो ये सारा चीज़ था जेपीएससी की ओर से जो अभी चल रहा है। बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो मायूस हैं अपने परिणाम को लेकर के। बहुत सारे छात्रों का कहना है कि हमने इतना मेहनत किया, लेकिन जेपीएससी यानी झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन अपनी मनमानी कर रही है, वो सही से उत्तर कुंजी जो है वो जारी नहीं कर रही है। इसके अलावा जो याचिका दर्ज किया गया था शेखर सुमन के द्वारा, उसकी याचिका को भी खारिज कर दिया है हाई कोर्ट ने। अब जो है मुख्य परीक्षा होना तय है, सभी ने फॉर्म भर लिया है, मुख्य परीक्षा जल्दी होने वाला है। तो जो जो प्रारंभिक परीक्षा पास कर चुके हैं उन्हें मुख्य परीक्षा के लिए शुभकामनाएं। मुख्य परीक्षा अच्छी तरह से दें और एक बढ़िया ऑफिसर बन के निकले और हमारे झारखंड राज्य का नाम रोशन करें। दोबारा अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।